चलिए, तो गुड आफ्टरनून बच्चों। तो आपका सेट नंबर 16 का सॉल्यूशन देखते हैं हम लोग। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, राष्ट्रीय मत्स्यकी तकनीकी संस्थान स्थित है। इसको थोड़ा क्वेश्चन चेंज कर लीजिएगा, ये राष्ट्रीय नहीं है बल्कि केंद्रीय है। तो इस क्वेश्चन को आप जो है सही करके और सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ फिशरीज ये लिख लीजिएगा, ठीक है। और ये आपका कोचीन में है, ये आपका सही आंसर है। 1957 में ये स्टेब्लिश हुआ है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। और इसके चार रिसर्च सेंटर्स भी हैं आपका, एक वारंगल में जो गुजरात में, ओ सॉरी वारावल में जो गुजरात में है, एक मुंबई में और एक आपका विशाखापट्टनम में। तो इन तीनों को ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, निम्न में से कौन सा दूरी का मात्रक नहीं है? तो ये आपका प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक, पार्सेक दूरी का मात्रक, नॉटिकल मील आपका दूरी का मात्रक, और ये जो नॉट है ये आपका नॉटिकल माइल पर आवर, इसको आप नॉटिकल माइल पर आवर इससे जान सकते हैं। तो ये आपकी गति का मात्रक है, ना कि आपका दूरी का। तो ये ऑप्शन ऑप्शन आपका गलत हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय दृष्टि रात्रि दृष्टि उपकरणों में प्रयोग की जाने वाली तरंगें। तो नाइट विजन इंस्ट्रूमेंट्स में आपका यूवी रेज भी इस्तेमाल की जाती हैं, आपका रेडियो वेव्स भी इस्तेमाल की जाती हैं और आपकी लाइट वेव्स भी इस्तेमाल की जाती हैं। तो तीनों ही आपके जो हैं यूज़ की जाती हैं। तो इन तीनों को ही आप ध्यान रखेंगे कि ये तीनों ही आपका इस्तेमाल की जाएगी। तो ऑप्शन आपका इसमें सभी आने चाहिए थे, सॉरी नाइट विजन इंस्ट्रूमेंट, हाँ सही, सॉरी, इसमें इंफ्रारेड आपका ये सही आंसर होगा आपका आईआर, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चार आपका देखते हैं। लॉक हो गया, अच्छा।
चलिए क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्रिस्टलीय संरचना का अध्ययन करने के लिए उपयुक्त तरंगे हैं आपकी एक्सरेज, क्योंकि एक्सरेज आप जानते हैं कि इनकी वेवलेंथ जो होती है वो साइज ऑफ एटम जो होता है उसके बराबर होती हैं, ठीक है, और इनकी जो हाई एनर्जी होती है वो आसानी से पेनिट्रेट कर जाती है मैटर के अंदर, मैटर के अंदर घुस जाती है आसानी से, इसी वजह से इसका उपयोग किया जाता है क्रिस्टलीय संरचना जानने के लिए। नेक्स्ट देखिए, हल्की गैसों में ध्वनि की चाल भारी गैसों से तो ये अधिक होती है, इसको ध्यान रखिएगा। जैसे अगर हम हीलियम की बात करें तो हीलियम आपकी जो है हल्की गैस है, तो इसमें ध्वनि की चाल आपका अधिक होगी, बजाय कि अगर हम भारी गैस लें जैसे कि जेनॉन, तो जेनॉन में ये जो है आपका थोड़ा कम होगी। तो इन दोनों को ध्यान रखिएगा कि कहाँ ज़्यादा होगी और कहाँ कम होगी। चलिए नेक्स्ट देखिए, किसके कारण समान तीव्रता व समान तारत्व की ध्वनियों में अंतर प्रतीत होता है? तो आपका आंसर होगा क्वालिटी, गुणता। तो गुणता के कारण ही आपका जो है ध्वनियों में अंतर का पता चलता है। इसके आधार पे हम बता सकते हैं कि कोई इंस्ट्रूमेंट किस प्रकार की ध्वनि उत्पन्न कर रहा है और दूसरा इंस्टीट्यूट किस, दूसरा इंस्ट्रूमेंट किस प्रकार की ध्वनि उत्पन्न कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंथ आपका देखिए, सिनेमा हॉलों, सिनेमा हॉल में दीवारों पर थर्माकोल का प्रयोग किससे बचने के लिए किया जाता है? तो अनुरणन या रिवर्बरेशन, ये आपका आंसर सही होगा। इसको आप मल्टीपल रिफ्लेक्शन के नाम से भी जान सकते हैं। तो ये मल्टीपल रिफ्लेक्शन के नाम से जाना जाता है। तो ज़्यादा जगह से अगर रिफ्लेक्शन होगा तो आपको अनेक ध्वनियाँ एक साथ सुनाई देंगी। इसी से बचने के लिए जो है आपका सिनेमा हॉल की दीवारों पर हम थर्माकोल का प्रयोग करते हैं। तो इसको ध्यान रखिएगा कि रिवर्बरेशन क्या है। तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन को हम रिवर्बरेशन बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, समुद्र में नीरव क्षेत्र के होने का कारण, यानी साइलेंस जोन जो ओशियंस में होती है वो किसके कारण होती है? तो वो आपका विनाशी व्यतिकरण के कारण उत्पन्न होती हैं। देखिए जब वेव्स आपकी दो प्रकार की इंटरफेरेंस दर्शाती हैं, तो ये एक वेव है, ये हमारी दूसरी वेव है। तो इन दोनों वेव्स को अगर मिला दिया जाए तो जो आपका इंटरफेरेंस होगा, ये इंटरफेरेंस है, इसको ध्यान रखिएगा, ये ई की जगह एफ आएगा। तो इंटरफेरेंस या विनाशी व्यतिकरण आपका जब ये मिल जा, देखो जब पहले कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को देखते हैं, जब ये मिल जाएँगी तो इससे इस तरंग का आयाम कई गुना बढ़ जाता है। तो ये तो हमारा संपोषी या कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, ठीक है। डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस देखिए, अगर ये दोनों तरंगे हैं, इन दोनों को जोड़ा जाए तो ये एक दूसरे को कैंसिल करने का काम करती हैं और रिजल्टिंग जो एम्पलीट्यूड होगा, आयाम होगा, वो बिल्कुल सीधा होगा, जिससे आपका साइलेंस जोन का निर्माण होता है। तो समुद्र क्षेत्र में नीरव आपका क्षेत्र होने का कारण मुख्यतः विनाशी व्यतिकरण है, इसको ध्यान रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो धूप के चश्मों की क्षमता होती है, तो धूप के चश्मों की क्षमता शून्य होती है, ना वो किसी चीज़ को बड़ा करके दिखाते हैं ना किसी चीज़ को छोटा करके, तो इसीलिए उनकी क्षमता हमेशा जीरो डायोप्टर होगी। दसवां क्वेश्चन देखें, सड़क पर लगे परावर्तक लैंपों में प्रयुक्त दर्पण। तो परावर्तक जो लैंप होते हैं सड़क के किनारे, उन पर आपका कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल किया जाता है ताकि आपको एक बड़ा क्षेत्र दिखाई दे सके, जहां पे आपकी सड़क पे जो, जो भी ट्रैफिक वगैरह चल रहा है वो आपको दिखाई दे, तो उसी लिए हम लोग कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स दर्पण का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पे, इसको ध्यान रखें। ग्यारहवां है, कोई पिंड ऊष्मा का अवशोषण करता है जब उसकी सतह होगी। तो ये आप जानते हैं, जब सफ़ेद सतह हो और चिकनी सतह हो तब जो है ऊष्मा का अवशोषण अधिक होगा, ठीक है। एक मिनट, अवशोषण, एक मिनट, एक मिनट, अवशोषण, अवशोषण नहीं, सॉरी, एक मिनट, इसे नहीं, ये आपका ऑप्शन सी सही होगा इसमें। तो ऑप्शन सी ध्यान रखिएगा, जब ब्लैक और स्मूथ होगा तब वो एब्जॉर्ब ज़्यादा करेगी ऊष्मा को, ठीक है। चलिए ये रिफ्लेक्ट करेगी, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, बारहवां क्वेश्चन है, कि स्वचालित इंजनों में, इंजनों को जमने से बचाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो स्वचालित इंजनों में जो है हम लोग इथाइलिन ग्लाइकॉल का इस्तेमाल करते हैं, जो आपका मुख्यतः जमने से रोकने का काम करता है, ठीक है। तो C H two C H two O H whole twice, ये आपका इथाइलिन ग्लाइकोल है, या C two H six O H, या आप इसको इथेन वन टू डायोल भी बोल सकते हैं। तो इसका जो साइंटिफिक नेम है इथेन वन टू डायोल, ये इसका साइंटिफिक नेम है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए, तो ये हमारा जो है जमने से बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ठंडे प्रदेशों में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मनुष्य का हाथ तथा किसान का हल किस प्रकार के उत्तोलक हैं? तो lever first class, second class, third class, तीन प्रकार के लीवर होते हैं। इनमें एफर्ट आर्म और जो लोड होता है प्लस जो फलक्रम होता है उसकी पोजीशन के आधार पर आपका लीवर्स को तीन प्रकार में क्लासिफाई किया जाता है। तो मनुष्य का हाथ जो होता है वो आपका ये जो भाग है हमारा ये फलक्रम है, ये हमारी कोहनी, ये फलक्रम का काम करती है, ये हमारी एफर्ट आर्म है और ये हमारी लोड आर्म है, ठीक है। तो ये हमारा क्लास थर्ड का लीवर है, तो इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आपका आंसर होगा थर्ड क्लास लीवर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, कृत्रिम ग्रहों उपग्रहों में लोलक घड़ी का आवर्तकाल। तो घड़ी का जो आवर्तकाल होता है T is equals to two pi root L upon G. तो कृत्रिम ग्रहों के अंदर जो है, उपग्रहों के अंदर जो है जी का मान g is equals to zero हो जाता है। तो इस वजह से आपका ये पूरा टाइम पीरियड उसका क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा, अनंत हो जाएगा, क्योंकि जीरो से आप किसी भी चीज़ को डिवाइड करते हैं तो वो इन्फिनिटी की तरफ जाता है, तो इनफाइनाइट आपका इसका आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से, तो साबुन के बुलबुले के अंदर जो दाब होता है वो आपका हमेशा अधिक होगा, तो आंसर आपका ए होगा। सिक्सटींथ है, पिघलने पर मोम के आयतन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब मोम आपका पिघलती है तो उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक दूसरे से दूर जाते हैं, ठीक है, तो इसकी डेंसिटी डिक्रीज करती है, लेकिन इसका वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, आयतन इसका हमेशा इंक्रीज करेगा, तो आंसर आपका ए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ताप बढ़ने पर गैसों की श्यानता पर क्या असर होता है? तो जब ताप बढ़ता है तो गैसों में, ध्यान रखिएगा क्योंकि विस्कोसिटी गैसों में काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस जो है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस ये क्या करती है, कहती है कि जो आपका गैसों की विस्कोसिटी होगी वो प्रोपोर्शनल होती है under root of absolute temperature, ठीक है। तो अब इसके आधार पे अगर हम देखें तो टेम्परेचर और विस्कोसिटी दोनों में डायरेक्ट रिलेशन बन रहा है, तो ताप बढ़ने पर गैसों की सयानता हमारी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी, बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन अगर आपको द्रवों में पूछा जाता है तो द्रवों पर उल्टा होता है, ध्यान रखिएगा द्रवों में ये घटेगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन आपका ऑस्टेड किसकी इकाई है? तो ऑस्टेड जो होती है वो मुख्यतः मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ को दर्शाने वाली इकाई है। इसमें से आपका अगर हम क्वेश्चन देखें तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ की, सॉरी इसमें है नहीं ऑप्शन, तो आंसर आपका जो है, वैसे तो मैग्नेटिक फील्ड के बेस पे अगर हम देखें तो केवल आपका आंसर बी हो सकता है, लेकिन इसको मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ के रूप में आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, स्लग में कितने किलोग्राम होते हैं? तो एक स्लग में 14.594 केजी होते हैं। आंसर नंबर आपका बी सही होगा इसमें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, वेग प्रवणता की विमा है। तो वेग प्रवणता हमारा velocity gradient is equals to होता है वेलोसिटी अपॉन डिस्टेंस, ठीक है। तो velocity gradient is equals to वेलोसिटी अपॉन डिस्टेंस, ठीक है। तो वेलोसिटी की जो आपकी विमा होती है वो M naught L naught T minus one होती है। तो देखो इसको अगर आप डिस्टेंस से एल से डिवाइड करेंगे तो velocity sorry M L T minus one होती है। ये आपका वेलोसिटी की विमा है और इसको आप डिवाइड करेंगे एल से तो एल आपका कैंसिल हो जाएगा। उस कंडीशन में आपका ये बचा एम नॉट एल नॉट और टी माइनस वन। तो आप इसको टी माइनस वन भी लिख सकते हैं। तो आंसर आपका ये बी वाला सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, विद्युत परिपथ में फ्यूज जुड़ा होता है। तो विद्युत परिपथ में फ्यूज हमेशा सीरीज में जुड़ा होता है ताकि थोड़ा सा भी करंट बढ़ने पर आपका इसको आ, ये गल जाए और गलने से आपका परिपथ टूट जाए, जिससे कि आपके जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको कोई नुकसान ना पहुंचे। अगर आप इसको पैरेलल में लगा देंगे तो पैरेलल में लगाने पर इसमें अन्य उपकरणों को हमारा नुकसान होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस तत्व के समस्थान किस तत्व के समस्थानिकों की संख्या सर्वाधिक होती है? तो आंसर आपका पोलोनियम है। पोलोनियम के लगभग 42 बयालीस समस्थानिक पाए जाते हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा समस्थानिक वाला तत्व हमारा पोलोनियम है। इसके अलावा आप कार्बन के देखोगे तो कार्बन के आपको तीन समस्थानिक मिलेंगे, ठीक है, carbon 12, carbon 13, carbon 14। Phosphorus देखोगे तो फास्फोरस के आपको जो है 21 समस्थानिक मिलते हैं और सिलिकॉन के आपके तीन समस्थानिक उपलब्ध हैं। तो सबसे ज्यादा समस्थानिकों वाला तत्व हमारा पोलोनियम है, ठीक है। चलिए next question, question number 23, तत्व जो गर्म करने पर ऊर्ध्वपातित हो जाता है तो उसको आप जानते ही हैं, आयोडीन जो है वो आपका सब्लिमेट होता है, सीधा गैस में बदल जाता है इसको गर्म करेंगे तो, ठीक है। चौबीसवां question, element having lowest ionization potential, न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व। तो आयनन विभव ध्यान रखिएगा कि आयनन विभव क्या है, भाई कितने हम ऊर्जा किसी तत्व को दें ताकि इलेक्ट्रॉनों का उससे उत्सर्जन हो जाए। ठीक है, ये क्वेश्चन चल रहा है ना, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपका आंसर इसमें न्यूनतम आयनन विभव वाला जो तत्व है वो कौन सा होना चाहिए आपका, पीरियड में बढ़ती जाती है तो न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व हमारा ऑस्मियम डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पच्चीसवां, भविष्य का ईंधन कहा जाता है तो भविष्य का ईंधन आपका हाइड्रोजन कहलाता है। भविष्य में हम इसका उपयोग ईंधन बनाने के लिए या ईंधन के रूप में कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल इस पर रिसर्च वगैरह चल रही है, ठीक है। छब्बीसवां क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा साइटोप्लाज्म में नहीं पाया जाता? तो साइटोप्लाज्म में आपका क्रोमेटिन फाइबर्स नहीं होते, क्रोमेटिन फाइबर्स आपके न्यूक्लियोप्लाज्म में होते हैं, तो इनको ध्यान रखिएगा। बाकी बाकी राइबोसोम्स, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया ये सब आपके साइटोप्लाज्म में उपस्थित होते हैं, ठीक है। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, गेहूँ में क्रोमोसोम की संख्या। तो गेहूँ में जो क्रोमोसोम्स की संख्या होती है वो 42 होती है, यानी two N is equals to forty two, ठीक है। चलिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखिए, स्ट्रेप्टोमाइसिन के खोजकर्ता। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन हमारा एक एंटीबायोटिक है जिसकी खोज आपका सेलमैन वैक्समैन द्वारा की गई थी। कुछ जगहों पर सेलमन वैक्समैन के स्थान पर आपको जो है आंसर एल्बर्ट सेस भी मिल सकता है, ये भी मिल सकता है, ठीक है, लेकिन इसमें ऑप्शन आपका सेलमन वैक्समैन है जिन्होंने इसको वास्तविक रूप से विकसित किया था। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन के खोजकर्ता वैक्समैन, ठीक है। उनतीसवां, कौन सा कवक खाने योग्य नहीं होता? तो देखो एगेरिकस हम लोग खा सकते हैं, वोल्वेरियला भी खा सकते हैं, प्लेरोटोस भी खा सकते हैं, एस्परजिलस एक हमारा ऐसा कवक है जो खाने योग्य नहीं है, इससे हम साइट्रिक एसिड वगैरह बनाते हैं या आपका एंटी कैंसर दवाइयाँ भी बनाने का इससे काम करते हैं। तो इसका आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, लैक्टोज बना होता है, तो लैक्टोज आपका ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज का मिश्रण होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस, बीस साल की आयु तक मनुष्य में दांतों की संख्या। तो 20 साल की आयु तक मनुष्य में दांतों की संख्या 28, ठीक है। बचपन में आप जानते हैं बालकों के दांत जो हैं वो 20 होते हैं, जो आपके दूध के दांत होते हैं। उसके बाद इनके जो विकसित होने वाले दांत हैं वो 20 साल की अवस्था तक 28 हो जाते हैं, और जो आपके लास्ट में मोलर्स हैं वो बाद में विकसित होते हैं। तो आंसर आपका डी होगा, ठीक है। बत्तीसवां है, निम्न में से किसका उत्पादन यकृत में नहीं होता? तो फाइब्रिनोजिन यकृत में उत्पन्न होता है, प्रोथ्रोम्बिन यकृत में उत्पन्न होता है, हेपेरिन यकृत में उत्पन्न होता है, विटामिन्स का यकृत से कोई लेना देना नहीं है, तो आंसर आपका डी।
विटिलिगो नामक रोग रोग किस अंग से संबंधित है? तो विटिलिगो स्किन से रिलेटेड है। जब हमारी स्किन में जो कलर पैदा करने वाले तत्व होते हैं, स्किन पिगमेंट होते हैं, वो नष्ट हो जाते हैं या काम नहीं करते, तब आपके विटिलिगो नामक रोग होने लगता है। तो आंसर आपका ए। नेक्स्ट देखिए question number thirty four, anti tuberculosis दिवस। तो एंटी ट्यूबरक्लोसिस दिवस आपका मनाया जाता है 24 मार्च को। हाँ, तो आंसर आपका ए। ठीक है। रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना, तो रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना 1863 में हुई थी, अठारह में हेनरी डुनॉन्ट और इनके साथ बहुत सारे और लोगों ने मिलकर इसका स्थापना की थी। ठीक है, जिनेवा में इसकी स्थापना हुई थी, या जिनेवा ही इसका हेडक्वार्टर है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, छत्तीसवां है, एक वस्तु जिसका द्रव्यमान 20 ग्राम है पर एक बल 10 सेकंड तक कार्य करता है, यदि बल की मात्रा यदि बल की मात्रा 40 डाइन हो तो वस्तु की गति होगी। तो इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले एक्सेलरेशन निकालिए, A is equals to F is equal to M A होता है, तो A is equals to हम लोग F upon M M करके एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। तो देखिए आपका फोर्स कितनी लग रही है, 40, सॉरी 40 नहीं 50, 40, इसको 40 ही कर लीजिएगा, इंग्लिश में भी इसको 40 कर लीजिएगा, ये 50 के बजाय आपका इसको 40 कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखो 40 दे रखा है आपको और कितना है द्रव्यमान उसका 20 ग्राम, तो आप कैंसिल कर लें तो आपका acceleration 2 metre per second square ये आ जाएगा। ठीक है, तो इतना उसका एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, त्वरण प्रोड्यूस होगा। अब त्वरण प्रोड्यूस करने के बाद v is equals to u plus A T लगा के आप निकाल सकते हैं कि इस पर लगने वाली गति या इसकी गति क्या होगी। देखिए इनिशियल वेलोसिटी इसकी जीरो होगी, प्लस एक्सेलरेशन आपके पास आ गया टू मीटर पर सेकेंड और टाइम आपके लिए दिया हुआ है दस सेकेंड, तो इसका आंसर आपका ट्वेंटी सेंटीमीटर पर सेकेंड। ठीक है, चलिए तो आंसर आपका ये डी सही होगा, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
एक वस्तु जिसका द्रव्यमान 8 केजी है तथा भार 78 न्यूटन है तो उस पर आरोपित गुरुत्वीय बल होगा, ठीक है। तो ग्रेविटी क्या होगी? तो भाई आपने पढ़ा हुआ है फॉर्मूला क्या होता है, G is equal to W upon M, ठीक है ना। तो G is equals to W upon M लगा के आप ग्रेविटी निकाल सकते हैं। देखिए इसका वेट कितना है, आठ, भार, ठीक है, 78 न्यूटन भार है इसका और द्रव्यमान इसका 8 केजी है, तो 78 डिवाइड बाय 8 कीजिए तो आपका आंसर जो आएगा वो 9.75 seven five metre per second square, ये आपकी ग्रेविटी आ जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, एक मोटर 60 केजी, केजी जल को 15 मीटर की दूरी से 50 सेकंड में फेंकती है। मोटर की क्षमता 80% है, तो मोटर की शक्ति क्या होगी? चलिए तो क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं, क्या कह रहा है कि भाई आउटपुट हमें निकालना है। सबसे पहले सबसे पहले हम निकालेंगे कि आउटपुट इसका क्या होगा। तो आउटपुट, क्योंकि हमने मशीन की मोटर की शक्ति निकालनी है, एफिशिएंसी निकालनी है, पावर निकाल, सॉरी पावर निकालनी है, तो पावर तो पहले निक-, बाद में निकालेंगे, पहले हम इसका आउटपुट निकालते हैं। तो आउटपुट इज इक्वल टू होता है हमारा sorry M into G into H, ठीक है। अब आपका मास कितना दिया हुआ है, 60, ठीक है। जी 9.8 लोगे आप, क्योंकि यहाँ पे दिया गया नहीं है तो आप इसको 9.8 ही लेंगे। और ऊंचाई डिस्टेंस जो है वो आपकी 15 मीटर है, तो आप 15 मीटर लेंगे, 60 इंटू नाइन पॉइंट एट इंटू फिफ्टीन, ये आपका आउटपुट हुआ। अब इनपुट, तो इनपुट इज इक्वल्स टू आपका होता है आउटपुट अपॉन एफिशिएंसी बटे ई। एफिशिएंसी उसकी कितनी है, तो एफिशिएंसी देखो इसकी कितनी दे रखी है, क्षमता 80% दे रखी है, तो आउटपुट आपका ये आ गया। एफिशिएंसी तो इसकी जगह आप रख लीजिए ये 60 into nine point eight into fifteen और डिवाइड बाई आपका एफिशिएंसी 80 परसेंट दे रखी है तो 80 बटे सौ हो जाएगा। इस 100 को ऊपर ले जाइए यहाँ पर और इसको डिवाइड करके आंसर आपका निकालिए तो आंसर आपका 220.5 आएगा। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा one one zero two five, ठीक है। उसके बाद इसको आपको पावर निकालनी है तो पावर इज इक्वल्स टू क्या होता है, पावर इज इक्वल्स टू होता है इनपुट अपॉन टी टाइम। तो देखो इनपुट आपका 11025 आया, टाइम आपको 50 सेकंड दिया हुआ है, तो 110 एक मिनट को आप डिवाइड कीजिए 50 से, तो इसको डिवाइड कर देंगे 50 से, तो आंसर आपका जो भी आएगा डिवाइड कर लीजिए तो 220.5 आएगा ये आंसर आपका, तो आंसर आपका बी होगा, ठीक है। 39 एक चिमटा किस श्रेणी का उत्तोलक है? तो चिमटा आपका क्लास थ्री का ही माना जाता है, तो थर्ड क्लास का आपका चिमटा एक एग्जाम्पल है, तो इसको ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 40 देखो कह रहा है एक प्रिज्म का अपवर्तनांक निकालने का सूत्र है, तो प्रिज्म का अपवर्तनांक निकालने का सूत्र आपका ये होता है A plus D M upon sine A plus D M upon two divided by sine A upon two, ठीक है। इसमें ए प्लस ए जो है वो प्रिज्म का एंगल है और डी एम हमारा डेविएशन एंगल है, या कितना आपका जो है वो मुड़ेगी उसका जो एंगल बनेगा वो डी एम है आपका। तो इसके बेस पे आप निकाल सकते हैं प्रिज्म का अपवर्तनांक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर इकतालीस, आंख का कौन सा भाग प्रकाश संवेदी है? तो आंख का जो प्रकाश संवेदी भाग होता है वो रेटिना होता है। रेटिना में आपके रॉड्स होते हैं, कोन्स होते हैं, यही दोनों आपके प्रकाश संवेदी सेल्स हैं, कोशिकाएँ हैं जो आपका प्रकाश के प्रति संवेदनशील होती हैं, तो रेटिना इसका सही आंसर होगा। बयालीसवां क्वेश्चन देखिए, एक तार जिसकी लंबाई 110 सेंटीमीटर है वह व्यास 0.2 mm है, तो उसका विशिष्ट प्रतिरोध 49 into ten power minus six ohm है, तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? तो सबसे पहले तो देखिए इसमें आपको डायमीटर दिया हुआ है 0.2 mm, तो इसका रेडियस निकाल लीजिए, तो are is equal to क्या होगा, 0.2 डिवाइडेड बाई 2, तो ये 0.1 आपका इसका आर आ जाएगा। एम एम है तो इसको वन अपॉन हंड्रेड सेंटीमीटर में चेंज कर लो, तो वन अपॉन हंड्रेड सेंटीमीटर आप इसको लिख सकते हैं। तो ये आपका रेडियस आ गया। अब इसका एरिया निकाल लीजिए। तो area is equals to pi R square. तो पाई आर स्क्वायर निकाल के इसका एरिया निकालेंगे और एरिया आने के बाद आप इसमें rho is equals to R A upon L ये वाला सूत्र लगाएँगे। ये रो है, इसको ध्यान रखिएगा। Rho is equal to R A upon L या आर निकालना है क्योंकि हमें इसका प्रतिरोध निकालना है तो प्रतिरोध निकालने के लिए are is equals to इसको चेंज कर देंगे फॉर्मूले को तो ये रो एल अपॉन ए ये आपका फॉर्मूला आ जाएगा। तो इस फॉर्मूले से आप इसको निकाल सकते हैं कि कितना आएगा। तो इसका आंसर फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ, आप स्वयं निकाल के देखिएगा इसे कितना आ रहा है। ठीक है, चलिए तो आंसर आप निकाल के देख सकते हैं इस सूत्र से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। वोल्ट मीटर परिपथ में सदा लगाया जाता, वोल्ट मीटर परिपथ में सदा लगाया जाता है तो वोल्ट मीटर को आप दोनों में यूज कर सकते हैं, पैरेलल कनेक्शन भी कर सकते हैं और सीरीज भी कर सकते हैं। वैसे वोल्ट मीटर ज़्यादातर आपका पैरेलल में कनेक्ट होता है, लेकिन कहीं-कहीं इसको हम जो है सीरीज कनेक्शन में भी लगाते हैं। तो ए और बी दोनों आपके आंसर होंगे। 44 है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है, तो एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध आपका इनफाइनाइट होता है, अनंत होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखो 45, भारत का सबसे बड़ा एक्वेरियम। तो भारत का सबसे बड़ा एक्वेरियम मुंबई में है, ठीक है, जिसको आपका तारापुर वाला म्यूजियम कहा जाता है या तारापुर वाला एक्वेरियम कहा जाता है। उन्नीस सौ इक्यावन में बना था। ये भारत का सबसे बड़ा एक्वेरियम है। ठीक है, फिर है भारत का पहला कंप्यूटर। अब भारत का पहला कंप्यूटर वैसे Tata Institute of Fundamental Research द्वारा बनाया गया था, लेकिन इस क्वेश्चन के अनुसार हम लोग जो है सिद्धार्थ को टिक कर सकते हैं, जो आपका भारत में बनने वाला सबसे पहला कंप्यूटर माना जाता है। ठीक है, 47 देखिए, कंप्यूटर की सबसे बड़ी इकाई है, तो कंप्यूटर कंप्यूटिंग की जो है सबसे जो बड़ी इकाई है वो जियो बाइट है। ठीक है ना, ये सबसे बड़ी इकाई है। योटा बाइट है, योटा बाइट के बाद आपका जो है बंटो, ब्रेंटो बाइट होती है, फिर जियोपो बाइट होती है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी है, ये ब्रंटो है, B R O N T O है, इसको सही कर लीजिएगा। बी यहाँ पे आर नहीं है तो यहाँ पे आर जोड़ लीजिएगा, B R O N T O B I T E, और geo byte G E O P B Y T E. ठीक है, तो एक जियो बाइट आपका लगभग ten to the power thirty byte के बराबर होता है।
तो ये सबसे बड़ी इकाई है जो हमारे कंप्यूटिंग में प्रयुक्त होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 48, आगा खां फाउंडेशन का मुख्यालय कहाँ है? तो आगा खां फाउंडेशन जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट से रिलेटेड है, यानी कि सतत विकास से संबंधित है, पर्यावरण वगैरह के संदर्भ में काफ़ी सारा काम करता है। तो 1967 में, 1967 में इसकी स्थापना की गई थी स्विट्ज़रलैंड में, और इसका मुख्यालय आपका स्विट्ज़रलैंड में ही है, जेनेवा। तो आंसर आपका सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है विश्व में प्रवासी या विश्व प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व प्रवासी दिवस का ध्यान रखिएगा कि मई के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। तो इसमें कोई ऑप्शन आपका सही नहीं है, तो ये ध्यान रखना मई का दूसरा शनिवार, सेकंड सैटरडे, चाहे वो किसी भी तिथि को पड़े, उस दिन आपका जो है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है, चाहे 8 मई को पड़े, चाहे आपका 9 मई को पड़े, चाहे 10 मई को पड़े, तो उसी के बेस पे आप इसको सॉल्व करेंगे। तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है द्वितीय शनिवार को मनाया जाता है मई महीने के, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 50, भारत में आयोजित होने वाला कॉप सम्मेलन था। तो भारत में जो कॉप सम्मेलन आयोजित हुआ था वो आपका 2012 में हुआ था। कॉप 11 हैदराबाद में इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। बाकी कॉप जो 9 है, कॉप 9 आपका मिलान इटली में 2003 में हुआ था। कॉप 10 देखोगे तो कॉप 10 आपका ब्यूनस आयर्स में अर्जेंटीना में 2004 में हुआ था। फिर कॉप 12 देखोगे तो 2006 में नैरोबी में, केन्या की राजधानी नैरोबी में ये आयोजित किया गया था, ठीक है। 51 देखो, अचानक मार जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र स्थित है। तो अचानक मार आपका छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश दोनों का संयुक्त क्षेत्र है, ठीक है। मैकाल रेंज यहाँ पे पड़ती है, तो मैकाल रेंज में बना हुआ बायोस्फीयर रिजर्व है। तो आंसर में आपके दोनों हैं, ठीक है। वैसे दोनों नहीं होने चाहिए थे, लेकिन फिलहाल दोनों हैं, तो आप इनमें से कोई सा भी लगा सकते हैं। वैसे दोनों होंगे, ध्यान रखिएगा। 52 देखिए, कौन सा सुमेलित नहीं है? Which one of the following is not correctly match? B five pantothenic acid सही है, बी सिक्स पेरोडॉक्सिन सही है, बी सेवन बायोटीन सही है, बी नाइन नियासिन नहीं होता, नियासिन आपका बी थ्री होता है, ठीक है। बी नाइन फॉलिक एसिड होता है, सो ध्यान रखिएगा। तो ये क्वेश्चन आपका, इसका आंसर डी आपका होगा। 53 प्रोलैक्टिन हार्मोन स्रावित किया जाता है, तो प्रोलैक्टिन हार्मोन हमारी पिट्यूटरी या पीयूष ग्रंथि स्रावित करती है, ठीक है, मस्तिष्क में होती है, पश्चिम भाग में, तो यही उसका स्राव करती है। 54 कौन सी पसलियां फ्लोटिंग रिब्स कहलाती हैं? तो देखो 11 और 12 जो है वो फ्लोटिंग रिब्स कहलाती हैं। कारण क्या है कि हमारी रिब्स जो होती हैं वो पीछे से लेके आगे तक पूरी जुड़ी हुई रहती हैं, लेकिन ये ग्यारहवीं बारहवीं जो रिब्स है वो आधी ही होती हैं, पूरी नहीं होती, इसी वजह से इनको फ्लोटिंग रिब्स का नाम दिया जाता है, ठीक है। पचपन देखो, मानव मूत्र में यूरिया की मात्रा होती है, तो ये 2.3 परसेंट के आसपास होती है। तो इसमें जो आपको दिए गए ऑप्शन है उसके अनुसार आपका दो परसेंट आपका सही होगा, तो पचपनवे का आपका आंसर ए, ठीक है। 56 फीताकृमि के उत्सर्जन अंग होते हैं, तो फीताकृमि या फ्लैट वार्म जो हैं या जो फ्रेश वाटर में रहने वाले कुछ चीज़ें हैं उनका फ्लेम कोशिकाएं उत्सर्जी अंग होती हैं। तो फ्लेम कोशिकाएं किडनी तक काम करती है, जैसे हमारी किडनी काम करती है उसी प्रकार से फ्लेम कोशिकाएं काम करती हैं। तो फीताकृमि हो या आपके स्वच्छ जल में पाए जाने वाले कोई भी इन्वर्टिब्रेट्स हों, उन सब में फ्लेम कोशिकाएं ही उत्सर्जी अंग होती हैं, ठीक है। 57 है श्वसन गुणांक। तो श्वसन गुणांक कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का आपका जो है रेशियो होता है, तो आंसर आपका ए होगा, ठीक है, कि carbon dioxide upon oxygen, oxygen upon carbon dioxide नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड अपॉन ऑक्सीजन, ये श्वसन गुणांक कहलाता है हमारा। 58 है किसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है? तो अग्नाशयिक रस को हम पूर्ण पाचक रस कहते हैं। कारण है ये कार्बोहाइड्रेट को पचाने के लिए भी एंजाइम सीक्रेट करता है, ये आपका प्रोटीन को पचाने के लिए भी एंजाइम सीक्रेट करता है, ये फैट को पचाने के लिए भी आपका एंजाइम सीक्रेट करता है, तो आंसर आपका बी होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 59, डाउन सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या। तो डाउन सिंड्रोम में गुणसूत्रों की संख्या होती है 47, ठीक है। इसमें आपका जो मनुष्य में इक्कीसवां क्रोमोसोम का पाया जाता है उसकी एक एक्स्ट्रा कॉपी मौजूद रहती है, इसीलिए 46 तो होते ही हैं, प्लस एक एक्स्ट्रा कॉपी मिल कॉपी मिलके ये आपका 47 बनाते हैं, तो टोटल आपके 47 पाए जाएंगे डाउन सिंड्रोम में, ठीक है। सिक्सटीएथ क्वेश्चन देखो, साठवां, गुणसूत्रों की खोज की गई थी। तो गुणसूत्रों की खोज जो है वो मुख्य रूप से आपका इसके अनुसार आप स्ट्रॉस नगर को लगा सकते हैं, ये आपका आंसर सही होगा, ठीक है। वैसे वाल्टर फ्लेमिंग, वाल्टर फ्लेमिंग, ये इसका सही आंसर है। तो स्ट्रॉन्सगर आप लगा सकते हो, अगर ये नहीं है तो आप इसको टिक लगा सकते हो, नहीं तो आपका आंसर ये Walther W A L T H E R F E L M I N G तो वाल्थर फ्लेमिंग, ये आपके सही आंसर होंगे। इकसठवां क्वेश्चन देखो, रिक्तिकाओं के चारों ओर उपस्थित झिल्ली कहलाती है। तो रिक्तिकाओं के चारों ओर जो उपस्थित झिल्ली होती है वो हमारी टोनोप्लास्ट के नाम से जानी जाती है। बाकी सेल मेम्ब्रेन आप जानते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आप जानते हैं, भाई नाभिक के चारों ओर का जो है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, कोशिका के चारों ओर सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, और टोनोप्लास्ट आपका वैक्यूल्स के चारों ओर या जो हमारे रिक्तिकाएँ होती हैं उनके चारों ओर पाया जाता है। तारक काय की खोज, सेंट्रोजोम की खोज, सेंट्रोजोम की खोज टी बोवेरी द्वारा की गई थी, ठीक है, तो टी बोवेरी इसका आंसर होगा ए, ठीक है। 63 कह रहा है फ्रेनोलॉजी किसका अध्ययन है? तो फ्रेनोलॉजी ब्रेन का अध्ययन होता है, स्टडी ऑफ ब्रेन को हम फ्रेनोलॉजी बोलते हैं, ठीक है, मस्तिष्क का अध्ययन। चौसठवां है भारतीय पारिस्थितिकी के जनक, तो भारतीय पारिस्थितिकी के जनक आपके आर मिश्रा कहलाते हैं। इन्होंने भारतीय पारिस्थितिकी के संबंध में बहुत सारा काम किया है, बहुत कई पुस्तकें भी लिखी हैं और इनकी पुस्तकें कई विश्वविद्यालयों में पढ़ाई भी जाती हैं, तो इनको ध्यान रखिएगा। 65 है किस गैस को क्रैकिंग गैस भी कहा जाता है? तो क्रैकिंग बेसिकली आपका जो पेट्रोलियम को तोड़ने का प्रक्रिया होती है उसको हम क्रैकिंग बोलते हैं। तो उस दौरान जो है सल्फर डाइऑक्साइड ज़्यादा मात्रा में निकलती है, इसीलिए हम सल्फर डाइऑक्साइड को ही क्रैकिंग गैस के नाम से जानते हैं, ठीक है। 66 देखिए, किसे कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक कहा जाता है? तो यातायात प्रबंधक आपका गोल्गी बॉडीज, क्या जाएँगी क्या नहीं जाएँगी, किसको रोका जाए किसको जाने दिया जाए, ये सब गोल्गी बॉडीज मैनेज करती हैं। तो गोल्जी बॉडीज या गोल्जी काय, ये आपका ऑप्शन सही होगा, ठीक है। 67 देखो, किस स्तनधारी का आरबीसी केंद्रक सहित होते हैं? तो केंद्रक जो है किसके आरबीसी में पाया जाता है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो ऊंट के आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है, बाकी मनुष्य के आरबीसी में केंद्रक नहीं मिलता है। तो आंसर आपका ये सी वाला सही होगा, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट 68, शरीर में एंटीबॉडी पाए जाते हैं। तो एंटीबॉडीज आपके कहाँ मिलते हैं शरीर में? प्लाज्मा में मिलते हैं, आरबीसी में मिलते हैं या किसी और जगह? तो आंसर आपका प्लाज्मा होगा। जनरली एंटीबॉडीज कहाँ रहती हैं आपकी? प्लाज्मा में उपस्थित रहती हैं। तो आजकल एंटीबॉडीज़ का काफ़ी आपका आ, किया जा रहा है, कोरोना काल है तो इसमें काफ़ी चर्चा की जा रही है, तो इनको ध्यान रखिएगा। 69 है, किस रक्त समूह में एंटीबॉडीज़ नहीं मिलते हैं? तो ए बी जो रक्त समूह है उसमें एंटीबॉडीज़ नहीं मिलती हैं, इसीलिए हम इसको यूनिवर्सल रेसिपेंट बोलते हैं। पिछले पेपर में भी आपका ए बी से क्वेश्चन आया था, उसमें भी मैंने आपको कुछ बताया था कि भाई इसमें आरबीसी के साथ जुड़े रहते हैं एंटीजन, प्लाज्मा में नहीं पाए जाते, तो इसका प्लाज्मा किसी को भी डोनेट किया जाता है, इसीलिए इसे यूनिवर्सल प्लाज्मा डोनर भी कहते हैं। तो ये ध्यान ध्यान रखना, यूनिवर्सल रेसिपेंट तो है ही है ब्लड का, लेकिन ये प्लाज्मा का यूनिवर्सल डोनर भी है। सत्तर है, यदि माता व पिता का रक्त समूह ए और बी हो तो बच्चों में नहीं पाया जाने वाला समूह। तो देखो, अगर माता और पिता दोनों ए या बी हो तो बच्चों में कोई भी समूह पॉसिबल हो सकता है। बच्चों में ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ओ भी हो सकता है, ए बी भी हो सकता है, ठीक है। तो चारों समूह पॉसिबल होते हैं जब माता पिता दोनों का एक का ए हो एक का बी हो, तो उसमें चारों पॉसिबल हैं। तो इसका आंसर आपका नन, कोई नहीं, ठीक है। इकहत्तरवां क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो C six H five N H two aniline कहलाता है, सही है। C six H five C L chlorobenzene कहलाता है, ये भी ठीक है। C S three C O N H two acetanilide कहलाता है, ये भी सही है आपका। C S C L two dichloromethane कहलाता है, ये आपका गलत है, डी। इसको हम लोग डाइक्लोरोमीथेन नहीं बोलते हैं, बल्कि ये आपका मिथाइल डाइक्लोरो या डाइक्लोरीन है, ठीक है ना। तो मिथाइल डाइक्लोरीन आप इसको बोल सकते हैं, डाइक्लोरोमीथेन नहीं बोलते हैं, तो ये आपका ऑप्शन गलत होगा, ठीक है। 72 निम्न में से कौन सुमेलित है? चलिए खोज करता हूं और आपका तत्व दिए हुए हैं। तो क्लोरीन की खोज आपका की गई थी सेले द्वारा, ठीक है। ब्रोमीन की खोज कोर्टियस द्वारा नहीं, ये गलत है आपका, ब्रोमीन की खोज कोर्टियस द्वारा नहीं की गई थी। आयोडीन बेलार्ड, ये ठीक है, तो ऑप्शन आपका बी गलत होगा। 74 देखिए, कैल्वेराइट किसका, सॉरी 73, कैल्वेराइट किसका अयस्क है? तो कैल्वेराइट आपका एयू यानी गोल्ड का हमारा अयस्क होता है, तो आंसर आपका होगा बी, ठीक है। 74 है, चेन, हुक, कील आदि बनाने में किस प्रकार के लोहे का प्रयोग होता है? तो रॉट आयरन या पिटवा लोहा, हिंदी में आप इसको पिटवा लोहा, तो पिटवे लोहे को आपका चेन, हुक, कील आदि बनाने में हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है। 75 निम्न में से कौन सा दुर्बल अम्ल नहीं है? तो देखिए, दुर्बल अम्ल एसिटिक एसिड दुर्बल अम्ल है, फॉर्मिक एसिड दुर्बल अम्ल है, टार्टरिक एसिड दुर्बल अम्ल है, तो कार्बोनिक एसिड आपका स्ट्रॉन्ग में गिना जाता है, इसीलिए आप इसको फोर्थ।
76 पेट्रोलियम में लगी आग को बुझाने के लिए प्रयुक्त अग्निशामक है। तो पेट्रोलियम में जब आग लगती है तो उसको बुझाने के लिए हम फोम टाइप फायर एक्सटिंग्विशर्स का यूज़ करते हैं। तो फोम टाइप आपके जो आग बुझाने वाले यंत्र हैं, जो फोम उत्पन्न करते हैं, झाग उत्पन्न करते हैं, उनका उपयोग किया जाता है पेट्रोलियम में लगी हुई आग को बुझाने में, ठीक है। बाकी सोडा एसिड टाइप से ये नहीं बुझती है, पाउडर टाइप से भी नहीं बुझती है, क्योंकि आपका पेट्रोलियम जलता रहता है इस दौरान, तो फोम टाइप लगाओगे तो आप उसको आसानी से बुझा सकते हैं, ठीक है। 77 देखिए, खगोलीय दूरबीन के आविष्कारक थे। तो खगोलीय दूरबीन, देखिए वैसे दूरबीन तो आपका गैलीलियो ने बनाई थी, लेकिन जो खगोलीय दूरबीन है इसके आपके बनाने वाले वैज्ञानिक थे केपलर, को ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी। 78 है, मानव नेत्र किस रंग को सर, किस रंग का सर्वाधिक सुग्राही है, यानी कौन सा रंग मनुष्य के नेत्र में आसानी से आपका ग्रहण किया जाता है, तो वो है हमारा पीला रंग, इसका सर्वाधिक सुग्राही है हमारा जो मानव नेत्र है, ठीक है। 79 उपग्रहों की किस कक्षा को क्लार्क कक्षा कहा जाता है? तो कक्षाएँ लियो, मियो और जियो ये तीन टाइप की होती हैं, ठीक है। ये सबसे निम्नतम कक्षा है, इससे ऊपर की कक्षा हमारी मियो कक्षा कहलाती है, और छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर जो स्थित है वो जियो स्टेशनरी या जियो ऑर्बिट कहलाती है। तो किस कक्षा को क्लार्क कक्षा कहते हैं? तो आपका आंसर ये सी होगा, इसी को हम क्लार्क कक्षा के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80, सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी। तो सुस्पष्ट दर्शन के लिए न्यूनतम दूरी आपका 25 सेंटीमीटर है, इससे नज़दीक लाने पे हमारी दृश्य दृश्यता प्रभावित होती है। तो स्पष्ट देखने के लिए आपको कम से कम किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी आंखों से 25 सेंटीमीटर दूर रखना पड़ेगा, ठीक है। इक्यासी है, जल सतह पर तेल की पतली परत रंगीन क्यों दिखाई देती है? तो किस कारण से दिखाई देती है आप जानते हैं, इसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। तो परावर्तन जो होता है उसी के परिणाम स्वरूप हमें ये सतह रंगीन दिखाई देती है। 82 है, टैकोमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? तो टैकोमीटर जो है घूर्णन के लिए यूज की जाती है, इसको घूर्णन का मेजर करने के लिए टैकोमीटर का यूज करते हैं। 83 है, पृथ्वी की सतह पर जी का मान, जी के मान में परिवर्तन का कारण है, किस कारण से जी की वैल्यू परिवर्तित करती है? तो दोनों ही ऑप्शन आपके सही हैं, पृथ्वी के घूर्णन पर भी निर्भर करती है और पृथ्वी के आकार पर भी निर्भर करती है। तो ऑप्शन आपका सी, ए और बी दोनों, ठीक है। 84 देखिए, तेज गति से घूमता न्यूट्रॉन तारा। तो तेज गति से घूमता हुआ जो न्यूट्रॉन तारा होता है उसको हम पल्सर बोलते हैं।
ठीक है। नेक्स्ट 85 एक वस्तु जिसका तापमान 50 डिग्री सेंटीग्रेड है का तापमान डिग्री फ़ारेनहाइट में क्या होगा? तो इसको आप चेंज कर सकते हैं। भाई C upon five is equals to F minus thirty two upon nine तो इसमें आपको जो दी गई है सी की वैल्यू यहाँ पे रखेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है? तो अगर हम यहाँ 50 रखते हैं तो 50 upon five is equals to F minus thirty two upon nine. अब ये टेन आएगा तो टेन इंटू इस नाइन को इधर ले जाइए, एफ माइनस बत्तीस तो नब्बे, और ये इधर जाके प्लस हो जाएगा थर्टी टू तो आपका एक सौ बाईस डिग्री, ये आपका ऑप्शन बी सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 85 के बाद 86 किस ताप पर फ़ारेनहाइट और र्यूमर पाठ्यांक समान होते हैं? तो माइनस पच्चीस दशमलव छः डिग्री पर ये दोनों समान रीडिंग दिखाते हैं, ठीक है। उसके बाद कह रहा है एक बीटीयू ब्रिटिश थर्मल यूनिट में कितने कैलोरी होती है? तो एक बीटीयू में दो सौ बावन कैलोरी मानी जाती है, तो इसको ध्यान रखिएगा 87 का बी। 88 कह रहा है P plus half P B square plus P H G is equals to constant is related to, ये किससे संबंधित है? तो ये बर्नौलीज थ्योरम की किसी आपका जो है अगर रेखीय जो हमारा प्रवाह हो रहा है उसमें सभी जगह किसी बिंदु किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे हमारा जो तीनों दाब होते हैं उनका जो टोटल रहता है वो कांस्टेंट रहता है, ये बर्नौली थ्योरम कहती है, तो इसको ध्यान रखिएगा। 89 है आवृत्ति का विमीय सूत्र, तो फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी is equals to होती है वन अपॉन टी, तो टी आपका टाइम के लिए है, ठीक है। तो आप इससे खुद ही निकाल सकते हैं कि आवृत्ति का विमीय सूत्र क्या होगा। तो भाई वन तो कुछ इसकी जगह तो कुछ है नहीं, टी की जगह आप क्या रखेंगे, टाइम रखेंगे, तो एम भी ज़ीरो होगा, एल भी ज़ीरो होगा, टी माइनस वन होगा, तो ऑप्शन आपका ए सही होगा। यहाँ पे एम कुछ नहीं है आपके पास, मास नहीं है, ना तो आपका द्रव्यमान है, ना दूरी, ना आपका लेंथ है कुछ दे रखी, केवल टाइम दिया हुआ है, तो आप टाइम टी माइनस वन इसका सूत्र बनाएंगे, ठीक है। नब्बे है, एक ग्रूस में कितने दर्जन होते हैं, इसके स्पेलिंग सही कर लेगा, G R U double S होता है ये एक ग्रूस, तो एक ग्रूस में 144 के बराबर होते हैं, तो 144 आप जानते हैं 12 का स्क्वायर होता है, तो 12 दर्जन इसमें एक ग्रूव्स में होते हैं, ठीक है। 91 देखिए, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र, हेनरी प्रेरकत्व, गॉस चुंबकीय प्रेरण, वेबर चुंबकीय मात्रा। तो ये वेबर चुंबकीय मात्रा वाला जो आपका ऑप्शन है यही गलत है, क्योंकि वेबर आपकी किसकी इकाई होती है? मैग्नेटिक फ्लक्स की, ठीक है, चुंबकीय फ्लक्स की। तो ये फ्लक्स की है, इसको ध्यान रखिएगा, वेबर, ठीक है। 92 है, पर्यावरण से संबंधित क्लब ऑफ रोम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो क्लब ऑफ रोम 1968 में बना था, रोम में। पर्यावरण से संबंधित संस्था है, 1968 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क है, ये दोनों ध्यान रखिएगा। 93 है, गिद्ध संरक्षण परियोजना कब प्रारंभ की गई थी? तो भारत में गिद्धों को संरक्षित करने का कार्यक्रम 2006 में आरंभ किया गया था। इसके अलावा project tiger, project elephant, Manipur थामिन, कस्तूरी मृग जो आपकी संरक्षण परियोजना है, इन सबको भी ध्यान रखेंगे, ये भी कई बार आपसे पूछी जा सकती हैं। नेक्स्ट देखिए, कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व। तो कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व आपका हिमाचल प्रदेश में है, ऊपरी रीजन जो है इसका, उसको हमने कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया हुआ है, ठीक है। पिचानवे देखो, निम्न से कौन सुमेलित नहीं है? कॉप एक 1994 Nassau Bahamas, COP five two thousand Nairobi, COP twelve two thousand fourteen Pyongyang और कॉप नाइन टू थाउजेंड टेन बॉन। तो यही गलत है। अभी हमने बात की थी कि कॉप नाइन आपका जो है यहाँ पर नहीं बल्कि मिलान में हुआ था 2003 में, तो ये आपका ऑप्शन गलत है, बाकी सब सही है। नेक्स्ट देखिए 96, निम्न में से कौन सा परितंत्र का जैविक घटक नहीं है? तो शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वहारी, नमी, आर्द्रता। तो यही हमारा अजैविक घटक है, बाकी सो सब हमारे जो है जैविक है, तो इसीलिए ऑप्शन आपका डी होगा, ठीक है। 97 देखो, कैल्सिटोनिन हार्मोन स्रावित किया जाता है, तो कैल्सिटोनिन हार्मोन का स्राव करती है पैराथायराइड, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इसका ऑप्शन बी, पैराथायराइड ग्रंथि जो है वो कैल्सिटोनिन हार्मोन का स्राव करती है। 98 है इनियाक कंप्यूटर के आविष्कारक, तो इनियाक का फुल फॉर्म हमने पिछली बार भी देखा था, ठीक है, और इनियाक के आपके आविष्कारक थे जेपी एकर्ट, ठीक। 99 देखिए, रक्त में मात्र, रक्त की मात्रा शरीर के कुल भार का कितने परसेंट होती है? तो रक्त की मात्रा लगभग हमारी सात परसेंट के आसपास होती है हमारे टोटल बॉडी वेट के, ठीक है। और सौ है अर्का बसंत और अर्का मोहिनी किसकी प्रजातियां हैं? तो ये आपकी शिमला मिर्च की प्रजातियां हैं, तो ध्यान रखिएगा कि अर्का बसंत और अर्का मोहिनी दोनों आपकी शिमला मिर्च की प्रजातियां मानी जाती हैं, ठीक है। तो बस इतना ही आपके लिए आज के लिए, तो धन्यवाद। नेक्स्ट पेपर आपका अगली बार करेंगे, तब तक।